पाकिस्तान की पहली ट्रांस्जेंडर नियूज एंकर मार्विया मलिक शुकरवार को अपने आवास के बाहर अग्यात हमलावरो द्वारा गोली मारे जाने के बाद बाल बाल बच गई बंदुग धारियों ने 26 वर्षिय मलिक पर उस समय गोलिया चलाई जब वह पाकिस्तान के लाहूर में एक फार्मेसी से घर लोट रही थी बता दे कि लोकल मिडिया ने ये जानकारी दी है पाकिस्तानी मिडिया आउटलेट दडॉन ने बताया कि वह कुछ दिन पहले एक सरजरी के लिए लाहूर लोटी थी मलिक ने अपने परिवार द्वारा अस्विकार किये जाने के बाद 2018 में न्यूज एंकर बनने वाली पहली ट्रांसजेंडर व्यक्ती बनकर इतियास रच दिया था रिपोर्ट्स के मताबिक पाकिस्तान फेशन डेजाइन काउंसिलिंग द्वारा सालाना आयोजित होने वाले एक प्रमुक फेशन शो में पहली ट्रांसजेंडर मॉडल बनने के कुछ ही दिनों बाद उन्होंने पाकिस्तान के कोहनो टीवी पर अपनी शुरुआत की जब उन्होंने 21 साल की उम्र में देश की पहली ट्रांसजेंडर टेलिवीजन होस्ट बनने के बाद 2018 में सुर्खियां बटोरी तो उन्हें लोगों से जबरदस्त पॉजिटिव प्रतिक्रियाये मिली थी खेर अभी के लिए इतना ही नमस्कार मेहुदी पक खबरों के लिए बने रही है मरत भाशी नियूस के साथ